असलाम अलेकुम आज हम बनाने जा रहे हैं करेंची आनियन पकोड़े विद ग्रीन चटनी के साथ इसके लिए जो चीज़ें चाहिए वो यह है अब हम बनाएंगे खटी मिठी चटनी पहले आइट करूंगे कॉरेंडर मिन्ट और ग्रीन चिली अधरक का तुकड़ा इतनी अधरक लिए मैंने काला नमक शक्र शक्र अधर करें अधर करेंगे लिमन एक लिमन लिया है लिमन इसका जूस इसमेर के लिमन लिया है देखें मैंने अच्छा से ग्रीन चिटने बना लिया है अधर करेंगे बहुत अच्छा सा कलर आया है अधर करेंगे दहीब कि दिखिए हमरे खटी मिठी चटनी रड़ी हो चुकी है मैंने बेशन लिया है आनियन कटकर के लिए है हरी मिर्च, पुदीन, कॉरियंडर, नमक और बेकिंग सोड़ा अब इस मैट करूंगे आनियन पुदीन कॉरियंडर, ग्रीन चिली, बेकिंग सोड़ा अब थोड़ा सा याट करना हैं ज्यादा नहीं आनिया है और टेस्ट के लिए नमक थोड़ा दे के डाला हैं अब अच्छे से इसको अब देखें इसमें पेसनाइट कर रहे हैं हिए अब इसमें घरा करऊंगी आने अधाए थोड़ा तरके ट बारनाना रस्कों अधैक है तो है दिए मैं थोड़ा-धोड़ा करके एसा रही हैं इस देखें का लिकृत त्व शुके अच्छे से रडी हो यह बहुत अच्छा बनते हैं बर्श की दिनों में शामने बज़ते खाने के लिए चाई के साथ देखिए हमार पकड़े अच्छे से फ्राइब हो चुके हैं अब इसको में प्लेट में निकाले हुआ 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 इसमा इसमें फुदीना दानने से बहुत अच्छी खुश्बों आ रही है देखिए मेरे ऑनियन पकड़ा डड़ी हो चुके हैं आपको से खट कर देए अच्छे से पग गए हैं आप दीमी आंच पर ही फ्राइब करना है इसको नहीं तो अंदर के कच्छे रह जाएंगे ऊपर के लाल हो जाएंगे अपको अच्छा नहीं लगेगा देखिए हमार ग कोड़े तैयार हो चुके हैं आप गिरीम चट्नी के साथ खाईए बहुत अच्छे लगते हैं मज़ेदार बनते हैं और बच्चों को खिलाए आप भी खाईए अगर मेरी रसीपिया आपको पसंद आई हो तो लाइक करें शेयर करें सस्क्राइब करें अ